तो इसी बीच के में आज बहुत हमारे जितने भी लीडर्स हैं उनके भी अपलाइन हैं यहाँ पे मौजूद, जिनका आज सेशन है और आज प्रोडक्ट ट्रेनिंग को लेके फोकस किया गया है। तो बहुत शानदार ट्रेनिंग सेशन होने वाला है। तो मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि जितने लोग बैठे हैं सिर्फ ये महसूस अपने आप को ना होने दें कि मैं सिर्फ बैठा हूं और ये सुन के अपने पास में डायरी पेन जरूर रखें, क्योंकि सर आने वाले समय में आपको भी ये सिस्टम पे आना पड़ेगा, आपको भी लोगों को ट्रेनिंग देने पड़ेंगे। तो जब तक आप सीखेंगे नहीं तब तक आप एक बड़ा ग्रुप में ट्रेनिंग नहीं ले सकते हैं, बतला नहीं सकते हैं। तो उसके लिए कुछ ना कुछ पॉइंट जो मेन टॉपिक होते हैं, मेन पॉइंट जो होते हैं, उनको आपको सीखना बहुत जरूरी है। सो प्लीज रिक्वेस्ट ही करेंगे, आप जरूर ये काम करें, अपने टॉपिक को जरूर सीखें और लिखें, क्योंकि दिमाग में हमेशा एक जैसा चीज भरा नहीं जाता है, लेकिन लिखे रहेंगे तो जब भी आप पन्ने पलटेंगे तो अपने डायरी से वो चीज आपको रिमाइंड हो जाता है। तो ज्यादा समय ना लेते हुए आज हमारे ग्रेट मेंटर राजेश सर हैं, तो मैं चाहूंगा राजेश सर को एक बार सारे लोग आ, welcome करके चैट में उनको बुलाएं। और राजेश सर आपका welcome है जूम की इस पाठशाला में। राजेश सर welcome है।
Good morning sir, good morning,
सारे लोग मैं चाहूंगा कि एक बार welcome जरूर करें चैट में। जी
गुड मॉर्निंग सर, सभी लोग को सुप्रभात। और जैसा कि अभी संदीप सर ने बताया, आप सभी लोगों को वाकई में आज का सेशन हम लोग जबरदस्त करने जा रहे हैं, बेहतर करने जा रहे हैं। और मैं प्रयास कर रहा हूं कि कुछ स्क्रीन शेयर कर सकूं। स्क्रीन शेयर हो रही है क्या संदीप सर? स्क्रीन शेयर हो रही है?
जी जी सर, जी सर,
स्क्रीन जा रही है पिक्चर है?
जी बिल्कुल सर, क्लियर है।
ओके, तो हम लोग आज बात करने जा रहे हैं हमारे दो ऐसे प्रोडक्ट्स जिसका नाम है बेरी जूस, Berry Pulse के नाम से अपने यहाँ आता है, और दूसरा प्रोडक्ट है हमारा एलोवेरा जेल। ये दोनों प्रोडक्ट हमारे स्वास्थ्य के लिए, हमारे बिजनेस के लिए बहुत ही शानदार इफेक्टिव है। तो आज हम लोग इस पे बात करेंगे। पिछला सेशन में हम लोगों ने पांच प्रोडक्ट्स के बारे में जाना था, जिससे कि हमारे बिजनेस को एक नया स्ट्रेंथ देने में मदद करता है। उसी तरीके से ये दो प्रोडक्ट जो है आपके स्वास्थ्य और बिजनेस दोनों के स्ट्रेंथ देंगे। तो आज हम लोग इसी की बात करेंगे और इसी की चर्चा करेंगे। तो चलिए हम लोग जानते हैं कि हमारा Berry Pulse किस तरीके से और कहाँ-कहाँ हमारे बॉडी में इसका रोल है और किस तरह से हम इसका ज़्यादा से ज़्यादा लाभ ले सकते हैं, लोगों को दे सकते हैं।
तो जैसा कि <clears throat> जूस के बारे में हम लोग जैसे ही बात करते हैं तो हमें एक चीज सबसे कॉमन सामने आती है बात, वो है एंटीऑक्सीडेंट। हर लोग आज जान चुके हैं या समझ चुके हैं कि एंटीऑक्सीडेंट का रोल किस तरीके से हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। तो अपने बेरी जो पल्स है, इस बेरी जूस में आपको पंद्रह बेरीज का पंद्रह बेरी लिया गया है और ये पंद्रह बेरी अगर हम बात करें तो अलग अलग खूबियों के साथ आते हैं। तो ये पंद्रह बेरी में जो कॉमन चीज पाया जाता है वो है एंटीऑक्सीडेंट। और एंटीऑक्सीडेंट आज जैसा कि हमने अभी शुरुआत में ही बोला कि ये आज के डेट में हमारे लिए जैसे भोजन हमारा आप करते हैं तो उसमें जो भी चीजें पाया जाता है, विटामिन, मिनरल्स, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, तो उससे कहीं ज्यादा इंपॉर्टेंट आज के डेट में हमारे लिए एंटीऑक्सीडेंट है। एंटीऑक्सीडेंट का अगर हम लोग बात करें कि इसका रोल हमारे बॉडी के ऊपर किस तरीके से है, तो ये हमारा रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, हमारा सेल को रीजनरेट करने में मदद करता है, <clears throat> हमें हानिकारक जितने भी अभी जो हम लोग मोबाइल फोन इस्तेमाल करते हैं, जो हमारा मतलब कि आज के डेट में इन्वायरमेंट है, उससे जो पॉल्यूशन इस्तेमाल पॉल्यूशन हमारे ऊपर हावी हो रहा है, इन सभी में उसका शानदार रोल होता है। इस सभी चीजों से बचाता है हमारा एंटीऑक्सीडेंट। तो एंटीऑक्सीडेंट का जो अगर स्रोत के बारे में बात करें तो इसका सबसे अच्छा स्रोत जो होता है फल, साग, सब्जी और वैसे पौधे जिससे कि हम लोग उसको इस्तेमाल करते हैं तो वहां से हमें प्रचुर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट मिलता है। <clears throat> लेकिन आज की डेट में जो हमारा जीवन शैली है, तो हम आप देख रहे हैं कि इस भाग दौड़ वाले जीवन शैली में जो फूड प्रोसेसिंग है, मतलब जो उपजाने का जो प्रक्रिया है, वो आज कीटनाशक और खाद बेस्ड हो गया है। तो जिसके वजह से जो हमें मिलने चाहिए साग सब्जी फल से, वो हमें उतने मात्रा में मिल नहीं पाते हैं। और ये जो प्रोसेस है, प्रक्रिया है, जो फल सब्जी हमारे पास स्टोर करने का, वो भी जो है टूटता कब है, मिलता कब है हमें, तो छह सात दिन, दस दिन, पंद्रह दिन का भी प्रोसेस हो जाता है, जिससे है कि और भी उसमें जो फाइटोन्यूट्रिशंस होते हैं फल साग सब्जी में, वो बाहर हो जाते हैं। तो आज हमारे पास बेरी जूस उपलब्ध है, जिसमें कि कंपनी कंपनियां जितना एडवांस हो चुकी है कि फल टूटने से लेके प्रोसेसिंग करने में 24 घंटा या हार्डली 30 घंटा लेते हैं, जिससे कि उसमें जो पोषक तत्व होते हैं, जो फाइटोन्यूट्रिशंस होते हैं, वो हमें प्रॉपर तरीके से इस जूस में प्राप्त हो जाते हैं। तो हमारा जो मेन यहाँ पर बेरी जूस का जो इस्तेमाल है वो है कि हम यहाँ ज्यादा से ज्यादा मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट ले सके। अब सब समझते हैं कि एंटीऑक्सीडेंट है क्या और एंटीऑक्सीडेंट से हमें क्या-क्या फायदे मिलते हैं। तो अगर है क्या बात करें तो एंटीऑक्सीडेंट हमें जो हमारे जो कोशिकाएं हैं, सेल है, उसको नुकसान होने से बचाते हैं। और हमारे शरीर में ही कैंसर रोधी भी सेल होते हैं तो उनको रोकने में मदद करता है अगर आप एंटीऑक्सीडेंट भरपूर भरपूर मात्रा में, प्रचुर मात्रा में ले रहे हैं तो। तो हम लोग यहाँ पर इस तरीके से अगर बात करें तो ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। और इसके जो फायदे के बारे में बात करें, एंटीऑक्सीडेंट्स को अगर हम नहीं लेते हैं तो क्या नुकसान होगा और अगर हम इसको लेते हैं तो क्या-क्या फायदा होंगे। तो अगर फायदे के बारे में बात करें तो बहुत सारे फायदे हैं जो कि हमें एंटीऑक्सीडेंट के रूप में मिलते हैं, उसको लेने से हमें पहुंचेंगे। तो एक सबसे पहला जो काम करता है एंटीऑक्सीडेंट हमारे बॉडी में वो होता है कि अगर आपका किसी तरह का सूजन वगैरह होना होता है तो उसको ये कम करता है। अगर हमारे भोजन में या हमारे जूस के द्वारा अगर हम लेते हैं एंटीऑक्सीडेंट तो हमें सूजन को कम करता है। आंखों के लिए अच्छा होता है एंटीऑक्सीडेंट, मधुमेह को नियंत्रित करता है और जैसा कि मैंने बताया कैंसर के खतरे को कम करता है, मस्तिष्क को स्वस्थ रखता है, इम्यूनिटी को बढ़ाता है। ये सब काम है एंटीऑक्सीडेंट का। और अगर आप इसको न ले पा रहे हैं तो क्या-क्या समस्या हो सकती है, तो ये सब समस्या तो ऑलरेडी अगर हम ले रहे हैं तो ये सब हमारा बेनिफिट है। तो इसी तरह से अगर नहीं ले रहे हैं तो ये सब चीजों में हमें कमजोरी और परेशानी आ सकती है। ऐसे बराबर देखा गया है कि जो एंटीऑक्सीडेंट कम लेते हैं उनको थकान, उनको त्वचा और बालों की समस्या, याददाश्त कमजोर होना, और जो अगर घाव वगैरह हो गया है तो उसको देर से भरना, और सबसे इंपॉर्टेंट जो है कि आपका जो सेल बनने की या टूटने की जो प्रक्रिया है वो बैलेंस नहीं रह पाती है, तो जिससे जो है ना आपको एजिंग प्रॉब्लम होती है कि आप हैं चालीस के और दिखते हैं पचास के, हैं पचास के दिखते हैं साठ के। तो ये समस्या भी कम एंटीऑक्सीडेंट लेने से होते हैं। और उसके अलावा जब हमारा इम्यून सिस्टम ही कमजोर हो जाएगा तो बहुत सारा बीमारी ऑलरेडी आपको अटैक करना शुरू कर देगा। तो अगर हमें बहुत सारी बीमारियों से बचना है और अपने आप को बेहतर बनाना है तो हमें एंटीऑक्सीडेंट का सेवन करना पड़ेगा। और अगर एंटीऑक्सीडेंट का सेवन करना है तो सबसे अच्छा सोर्स है हमारे पास उपलब्ध है वो है Berry Pulse. अब Berry Pulse में पंद्रह बेरीज लिए गए हैं, हर बेरी का अलग अलग रोल है। अगर इसमें हम लोग बात करें तो पंद्रह बेरी में कई बेरी ऐसे हैं जो कि बहुत सारे गुणों को लेकर हमारे इस प्रोडक्ट्स को बेहतर बनाते हैं। तो इसमें जैसा कि हम लोग बात करें, एक बेरी है जिसका नाम है सहतूत, जिसको हम लोग सहतूत के रूप में जानते हैं और बहुत सारे लोग इस सहतूत को आसपास में देखे भी हैं और इस्तेमाल भी करते हैं। इसका नाम है मलबेरी, इसको इंग्लिश में बोलते हैं मलबेरी। अब सहतूत खाने के फायदे क्या है, अगर इसको हम लोग जानेंगे तो हम आप हैरत में पड़ जाएंगे। सबसे पहले तो सहतूत में जैसे कि हमने बताया कि एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है, लेकिन उसके अलावा भी और भी चीजें हैं, विटामिन मिनरल्स है जो कि इसमें प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। तो सहतूत में देखा गया है कि पोटासियम और विटामिन ए और फास्फोरस, ये तीन चीज जो है प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। और विटामिन ए के बारे में बात करें तो हम सभी को पता है कि विटामिन ए हमारे आंख की रोशनी के लिए बेहतर होता है। तो <clears throat> इसके अलावा अगर फायदे के बारे में बात करें कि इसके और क्या फायदे हैं, तो ये पाचन शक्ति को बेहतर बनाता है। सर्दी जुकाम जो हम लोग को सीजन चेंज होता है उसमें जो सर्दी जुकाम होती है तो उसको भी बेहतर करता है। उसके बाद अगर हम लोग यूरिन से सम, यूरिन के समस्या से दो चार हो रहे हैं, परेशानी हो रहा है यूरिन यूरिन की समस्या से, तो आपको यूरिन वाला समस्या को भी ये बेहतर करता है। इससे आंखों की रोशनी बढ़ती है। और अगर हम गर्मियों में इसका सेवन कर रहे हैं तो लू वगैरह जो होता है वो आपको उस खतरे को कम कर देता है। लीवर से जुड़ी जितनी भी तरह के समस्याएं हैं उसमें ये फायदेमंद है। फिर जाके इसके अगर हम बात करें तो जो फोड़े, घाव ये सब जो हो जाते हैं, खुजली वगैरह होता है, उसको भी ये ओवरकम करता है, उसमें भी ये हमें बेहतर स्थिति में लाने में मदद करता है। तो ये हमारा सहतूत है जो कि आपके स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा। और इसके बाद सहतूत के बाद बात बाद हम लोग बात करें तो इसमें और भी जो बेरीज लिए गए हैं तो उसमें आपको ब्लूबेरी का नाम आएगा। ब्लूबेरी बेरी ये हमारा छोटे छोटे रूप में जो दिख रहा है ये ब्लूबेरी है। तो इसको भी खाने से बहुत सारे फायदे हैं। उसमें से अगर हम चार फायदे के बारे में बात करें तो वो चार फायदे यहाँ पर आपको बेहतर मिलेंगे, जिससे कि आपको पाचन शक्ति, स्ट्रेस को कम करने में, दिल के दौरा जो आम समस्या हो चुका है उसको ओवरकम करने में, और जो सबसे इंपॉर्टेंट रोल निभाता है ये ब्लूबेरी, वो निभाता है मोटापा को कम करने में। तो ये चार इसके फायदे हैं। तो हर बेरी में आप देखेंगे तो उसका अलग अलग फायदा हमें और आपको नजर आएगा। ये हमारा जो है एक कंटेंट हमारा और है इसी में, जिसको बोलते हैं क्रैनबेरी। अब ये क्रैनबेरी हर बेरी में जो भी बेरी हम लोग बात करेंगे तो हर बेरी में जैसा कि हमने बात किया कि एंटीऑक्सीडेंट प्रचुर मात्रा में है, उसी तरह से हमारे क्रैनबेरी में भी बहुत सारे चीज एंटीऑक्सीडेंट के अलावा भी है। और इसमें जो इम्पोर्टेंट जो चीजें हैं वो है जाके कि विटामिन सी तो है ही, इसमें विटामिन ई भी है जो कि हमारे स्किन के टेक्सचर के लिए बेहतर होता है। फिर विटामिन के है, विटामिन ए है, ल्यूटीन है, कैरोटीन है, इस तरह के विटामिन के सोर्स आपको क्रैनबेरीज में मिलते हैं। <clears throat> अगर इसके हम लाभ के बारे में बात करें तो कोई भी क्रैनबेरी का जूस अगर पर डे एक गिलास या एक कप लेना शुरू कर दे तो इससे कई ऐसे लाभ हैं जो कि हमें मिलते हैं। आप सबसे जो आज के डेट में आप देखे होंगे कि पेट से समस्याओं से लोग जुड़े हुए हैं, परेशान हैं, और उस समस्या में क्या है कि अल्सर का अल्सर का दिक्कत लोगों को हो रहा है, तो उसमें इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है, जो कि आपको अल्सर जैसे परेशान करने वाली बीमारी को भी ये बैलेंस कर देता है। फिर पेशाब के रास्ते में जो संक्रमण होता है उसको होने से रोकता है। यूटीआई यूटीआई में जो प्रॉब्लम होता है वहां भी इसका बेहतर रिजल्ट है। फिर जाके कार्डियोवास्कुलर, जिसको हम लोग मतलब कि कार्डियो के बारे में अगर बात करें तो वहां पर भी इसका बेहतर रिजल्ट है। फिर उसके बाद अगर हम लोग बात करें, फिर आ जाती है जाके हमें वजन के लिए, वेट के लिए, तो वेट लॉस में क्रेनबेरी का भी बेहतर रिजल्ट है। तो यहाँ पर <clears throat> common जो हम लोग देख रहे हैं वो है जाकर कि हमारा इम्यून सिस्टम को बेहतर करने में बेरीज काम कर रहे हैं, और दूसरा जो है कि मोटापा को बैलेंस करने में भी बेहतर रिजल्ट दे रहे हैं। उसके बाद इसी लाइन में हमारे पास एक और बेरी आता है जिसका नाम है, हम लोग जानते हैं आंवला के रूप में। और आंवला के बारे में बात करें तो हम लोग कितने बार सुन चुके हैं और पढ़ चुके हैं कि सौ रोगों की एक दवा है आंवला। और अगर आपने अपने डाइट में, अपने भोजन में आंवला को शामिल कर लिया तो आप कई तरह के चैलेंजेस को ऐसे ही कम कर देते हैं। और आंवला में विटामिन मिनरल्स के बारे में बात करें तो लगभग इसमें जो मेन मेन विटामिन है वो सारे सारे पाए जाते हैं। और विटामिन सी का ये सबसे अच्छा सोर्स है, और इससे ज्यादा विटामिन सी आपको कुछ ही बेरीज में पाए जाएंगे। बाकी जो विटामिन सी का जो अच्छा सोर्स है और हमारे लिए इजिली अवेलेबल जो सोर्स है उसमें आंवला आता है। उसके बाद इसमें potassium, calcium, magnesium, iron, carbohydrate, fibre, ठीक है, ये सब इसमें बहुत ही अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। तो आंवला को तो हम लोग हम लोग के यहाँ मतलब कि अगर बात करें तो आंवला को हम लोग के यहाँ क्या पूरे वर्ल्ड वाइज अगर इसके बारे में बात करें तो इसको अमृत मान लिया गया है। तो इस तरीके से अगर इसके बारे में हम लोग पढ़ें या जानें तो ये हर चीज में सौ रोग की एक दवा मीन्स आप जो भी रोग जानते हैं, चाहे जो भी परेशानी से आप दो चार हो रहे हैं, उन सारे रोगों में ये रोल निभाता है। अब इसमें जो भी रोल मीन्स, जो भी मीन्स बीमारी मीन्स आप हर बीमारी को इसमें काउंट कर सकते हैं, चाहे वो दिल से संबंधित परेशानी हो या डायबिटीज हो या मतलब डाइजेशन में दिक्कत थोड़ी हो या आपको वजन घटाना है या आपको इन्फेक्शन से मुक्ति पाना है या हड्डियों को मजबूत करना है या आंख की रोशनी को वापस पाना है या आंख की रोशनी को बैलेंस रखना है या टेंशन की छुट्टी करना है, टेंशन जो आपके आज, आज हमारे लाइफ में जो स्ट्रेस बढ़ गया है उसको उसको अगर सही करना है, उससे आपको बेहतर अपने आपको करना है, तो आप अगर आंवला का सेवन कर रहे हैं तो इन सभी चीजों में आपको फायदा पहुंचाता है, फायदा मिलता है। पीरियड्स में भी ये फायदे फायदेमंद है, प्रजनन में लाभकारी है। तो ये सारे जो हम आप जानते हैं चैलेंजेस, उन सभी को हमारा जो आंवला है वो बैलेंस करता है और हमारे बेरी जूस में ये आंवला को शामिल किया गया है। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि आ, ये अपना जो Berry Pulse जूस है उसमें कौन-कौन से बेरी डाले गए हैं और उसका क्या-क्या फायदा है। अब यहाँ पर एक और हमारा बेरी है जिसका नाम है एल्डर बेरी, और एल्डर बेरी भी जिस तरीके से बाकी हमारे पास बेरी में इंग्रेडिएंट्स के रूप में या मतलब जो डाले गए हैं बेरीज, तो उसमें एल्डर बेरी का भी बहुत सारा फायदा है। और कॉमन जो कॉमन जो हम देख रहे हैं बार बार, जो भी हम लोगों ने कॉमन देखा है इसमें हर का एक ही कॉमन है, वो है इम्यून सिस्टम को बेहतर करना और डाइजेशन सिस्टम को बेहतर करना और आपको वेट मैनेजमेंट करना। और जब हमारा ये तीन चीज बैलेंस हो जाता है तो हमें लगता है कि सारा चीज बैलेंस हो गया। इम्यून सिस्टम आपका बैलेंस है तो आपका शरीर का रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ गया है, अब कोई भी चीज आपके ऊपर हावी हो रहा है उसको हावी नहीं होने देगा।
तो यहाँ पर एल्डरबेरी का भी उसी तरह से फायदा है। सर्दी जुकाम होना हो या सर सर दर्द हो, मांसपेशियों में दर्द हो, तो उन सभी में आपको आपको एल्डरबेरी काम करता है। दिल को ये भी स्वस्थ रखता है, सेहत को सुधार करता है, दिल की सेहत को सुधार करता है, हानिकारक जो किरणें हैं, जो बैक्टीरिया है, उससे बचाता है। तो आप कुल मिलाकर जब बात करें तो सारा बेरीज में हमें ये सारे फायदे मिलते हैं, एंटीऑक्सीडेंट के रूप में, वेट मैनेजमेंट के रूप में, डाइजेशन सिस्टम को बेहतर करने में, और हमें जो रिक्वायरमेंट है पर डे विटामिन मिनरल्स को, उसको फुलफिल करता है। तो ये हमारे पास बेरी का आ, बोतल अगर हम लोग बात करें तो आपको एक हजार एक हजार में अपने पास अवेलेबल है, थाउजेंड रुपीज के आसपास में अवेलेबल है एमआरपी में, और सेवन हंड्रेड में इसका डीपी है। तो ये प्रोडक्ट्स हमारे पास बहुत ही शानदार बोतल में और पैकिंग में आते हैं और इससे हम अपना बिजनेस को जो है ना बेहतर बना सकते हैं, लोगों को गाइड करके इससे हमारा आप तेजी से Ok Lifecare में जो भी टारगेट है उसको फुलफिल कर सकते हैं। इसमें एक और बेरी डाला गया है, ये भी हमारे बेरी के रूप में उपलब्ध है, जिसका नाम है अनार, जिसको कि हम लोग अनार के रूप में जानते हैं और इंग्लिश नेम में पोमीग्रेनेट। आप इसमें देख रहे होंगे कि कितने सारे गुणों को लेकर हमारा अनार हमारे बीच में उपलब्ध होता है, चाहे वो वो एक्ने का प्रॉब्लम हो, एंटी एजिंग हो, ड्राई स्किन हो, ऑयली स्किन हो, डेंटल केयर हो, एनीमिया हो, डायबिटीज हो, हर जगह अनार का रोल होता है। इन सारे चीजों में अनार काम करता है और ये भी हमारे इस बेरी में शामिल है। हमारे पास जो जूस उपलब्ध है उसमें ये शामिल है। तो इस तरीके से ये हमारा बेरी जूस फॉर्म में हमारे पास उपलब्ध है। कोई भी व्यक्ति अगर 30 एम एल सुबह और 30 एम एल शाम को इसका सेवन करता है तो मैं इतना बता सकता हूं कि उनको आने वाला समय में जो परेशानियां बाकी लोगों को हो रही है वो परेशानियां नहीं होगी। और इसका रिजल्ट आप जैसे ही इस्तेमाल करना शुरू करते हैं तो विद इन सेवन से टेन डेज में आपके शरीर के ऊपर दिखना शुरू हो जाता है, आपके चेहरे के ऊपर दिखना शुरू हो जाता है। जितने भी लोगों ने इसका इस्तेमाल किया है, अगर मैं पटना की बात करूं जहां पर मैं रहता हूं और जहां पर अपनी फ्रेंचाइजी है, तो हर महीने लगभग हंड्रेड प्लस बोतल बेरी जूस का प्रमोट होता है मेरे द्वारा और मेरी टीम के द्वारा।
हर महीने सौ से ज्यादा इस बोतल को सेल आउट किया जाता है। डिमांड है, रीजन है कि हम लोगों ने इस बेरी को एक जूस का ऑप्शन दे दिया है कि हम और आप मार्केट में कोई भी जूस को अगर सेवन करते हैं, हम सभी को पता है कि जूस पीने चाहिए, तो जूस पीने चाहिए तो कौन सा जूस पिएंगे तो हमें कौन से विटामिन मिनरल्स मिलेंगे और कितना एंटीऑक्सीडेंट मिलेगा, अगर हम उसकी बात करें और क्या कॉस्ट आएगा, तो हमें समझ में आता है अपना Berry Pulse का फायदा। मार्केट में हम और आप जाकर अगर किसी भी तरह का जूस का सेवन करते हैं, चाहे वो मौसमी का जूस हो, केले का जूस हो, पपीता का जूस हो, संतरा का जूस हो, अनार का जूस हो, तो आपको अलग अलग पर्टिकुलर मिलेगा। अनार जूस लेना है तो अनार का जूस मिलेगा और एक गिलास जूस का आपको जो पे करना होगा वो फिफ्टी रुपीज। तो अब हम अनार खाएं तो अनार वाले फायदा मिल गया, अनार का जूस हमने लिया तो अनार वाला फायदा मिल गया, और अगर हमने संतरा लिया तो संतरा वाला फायदा मिला। लेकिन अगर देखा जाए तो अनार को अगर हम हटा दे, अनार जूस को हटा दे, तो बाकी जो जूसेस हैं जिसमें कि मैंने संतरा, केले और पपीता और अनानास ये सब की बात की, तो इन सभी का अपना एक लिमिटेशन है। मतलब किसी में विटामिन सी का मात्रा है, प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, तो किसी में विटामिन ए का प्रचुर मात्रा पाया जाता है। लेकिन ओवरऑल अगर हमें सारे तरह के विटामिन मिनरल्स लेने हो तो हमें चारों पांचों जूस को सेवन करना पड़ेगा। तो हमारे कंपनी ने एक बेहतर उपाय निकाला बेरी Berry Pulse के रूप में, और इसमें पंद्रह बेरी को शामिल किया, जिससे कि हम आसानी से जितने भी विटामिन मिनरल्स है और जितने तरह के आ, फायदे हमें चाहिए वो सारा हमें इस Berry Pulse के रूप में मिल जाता है। तो कॉस्ट अगर हम मार्केट का निकालते हैं तो हमें पर डे अगर दो तीन तरह का जूस लेना हो तो पर डे हमें लगभग सौ से डेढ़ सौ रुपया पे करने पड़ेंगे, तब जाके जो हमारे बेरी में, Berry Pulse जूस में जो इंग्रेडिएंट्स दिए गए हैं, जितने तरह के बेरी दिए गए हैं, उसका हम कुछ मतलब कि थर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट पार्ट का ही कंप्लीट कर पाएंगे। तो थर्टी फोर्टी परसेंट फायदे जो हमें दो तीन जूस पीने से मिलेंगे जितना हमारे बेरी में है, तो अगर हम हंड्रेड परसेंट की बात करें कि अगर बेरी में जितने भी तरह के बेरी लिए गए हैं उसका अगर हमें हंड्रेड परसेंट मार्केट से लेना हो तो हमें लगता है कि पर डे हमको ढाई सौ से तीन सौ का जूस अगर हम इस्तेमाल करेंगे, लेंगे, तब जाके हमारे बेरी जितना पावरफुल विटामिन मिनरल्स और एंटीऑक्सीडेंट मिलेंगे। तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि हमें बेरी जूस हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है।
और हम आप चाहकर भी उतना खर्च नहीं कर सकते हैं, चाहे उतना जूस जो लोग एलिजिबल हैं, जो लोग के पास उतने पैसे हैं, वो भी पर डे उतना तरह का जूस का सेवन नहीं कर पाते हैं। तो ये एक अच्छा ऑप्शन है कि अगर हम थर्टी एम एल, डेढ़ सौ से दो सौ एम एल पानी में मिलाकर सुबह शाम लेते हैं तो हमें जितने भी तरह के फल का सेवन करना चाहिए, पांच प्रकार का फल का जो सेवन करना चाहिए, पांच प्रकार जो सब्जी हमें पर डे खाना चाहिए, उसको ये फुलफिल कर देता है। तो जब हमारा ये डाइट फुलफिल हो जाएगा तो डाइट से जो मिलने वाले फायदे हैं वो हमारे बॉडी को मिलना शुरू हो जाएगा। और जब हमारे बॉडी को वो फायदे मिलना शुरू हो जाएगा तो हमारा लाइफ जो है वो बेहतर हो जाएगा, हमारा हेल्थ जो है वो बेहतर हो जाएगा। तो किसी को भी आसानी से इस तरीके से बताकर गाइड किया जा सकता है अपने Berry Pulse के बारे में। और इसका हमने रिजल्ट भी बहुत तेजी से लिया है लोगों के बीच में, और रिजल्ट के रूप में आ रहा है कि बहुत सारे लोगों का वेट मैनेजमेंट हो, वेट बैलेंस हो रहा है। जो लोग इसको सुबह शाम सुसुम पानी के साथ, सुबह में शाम में नॉर्मल पानी भी अभी गर्मी के सीजन चल रहा है ले सकते हैं। तो अगर जो सुसुम पानी के साथ पर डे थर्टी एम एल ले रहे हैं तो वो अपना महीने में दो से तीन किलो वजन को लॉस कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं। उसमें अपना ये बेरी जूस रोल निभा रहा है। साथ में उनका स्किन ग्लो करने लगा है, हेयर फॉल रुक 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 गया है, फिर उसके बाद आई साइट बेहतर हो, होता चला गया है। क्योंकि देखिए सारा चीज बेहतर तब होगा जब आपका डाइजेशन सिस्टम बेहतर होगा, और ये कहीं न, ये जो है इसका जो रोल है डाइजेशन सिस्टम में बहुत बेहतर हो जाता है, ये हमारे डाइजेशन सिस्टम को बेहतर कर देता है। तो हमारे पास बेरी जूस उपलब्ध है और इसका हम लोग इसी तरीके से अगर प्रमोशन करते हैं, लोगों को बताते हैं, तो हमें ज्यादा से ज्यादा फायदा मिलेगा। नेक्स्ट हमारे पास जो मेरा जो फेवरेट प्रोडक्ट है वो है एलोवेरा जूस। और एलोवेरा जूस के बारे में बात करें तो इसमें तीन दो और चीजें मिलाया गया है जिससे कि हमारा एलोवेरा जो है और बाकी एलोवेरा जो मार्केट में उपलब्ध है, चाहे और कंपनियां जो प्रमोट कर रही है, उससे बेहतर हो जाता है। सबसे पहले तो जो एलोवेरा का जो टेस्ट होता है वो हर लोगों को पसंद नहीं है। अगर हमें डायरेक्ट वे में एलोवेरा जेल लेना हो तो आप उसको टेक नहीं कर सकते हैं, मतलब पीने जाएंगे तो स्वाद बर्दाश्त से बाहर हो जाता है, तो हर लोग उसको सेवन नहीं कर पाते हैं। लेकिन हमारी कंपनी ने क्या किया है कि एलोवेरा के साथ अश्वगंधा और पान का एक्सट्रैक्ट का मिश्रण कर दिया है। तो जैसे ही पान का एक्सट्रैक्ट हमारे इस एलोवेरा में आता है तो इसका स्वाद जो है पान वाला फीचर्स, उसका जो पान का जो स्वाद होता है वो स्वाद आपको मिलना शुरू हो जाता है। तो जो लोगों को एलोवेरा जेल लेने में परेशानी होती थी उसको स्वाद को लेकर, तो वो आपको यहाँ पर ओवरकम किया गया है। और एलोवेरा को मैं जितना देखा हूं, मैं इसके ज्यादा इंग्रेडिएंट्स पे नहीं जाऊंगा, लेकिन जो मैंने खुद महसूस किया है इसको इस्तेमाल करने के बाद, और जो मैं काम करता हूं, जो इसको प्रमोट करता हूं, तो जो लोग इस्तेमाल करते हैं तो उनको जो बेनिफिट मिल रहे हैं, क्या क्या बेनिफिट मिल रहे हैं और किस तरीके से उनको बेहतर बनाते हैं, हम सीधा वही बात करते हैं। तो मैं पहले अपने आप के ऊपर जो मैं इसको इस्तेमाल करना शुरू किया तो मैं खुद एक अलग तरीके का बेनिफिट्स हमें मिला। वो बेनिफिट्स था हमारे पेट से संबंधित जितने भी तरीके के परेशानी थे वो दूर हो गए, चाहे वो आपको गैस से संबंधित परेशानी हो, कब्जियत हो, ठीक है, ये दोनों आपके पास, ये दोनों चीजें जो है सॉर्ट आउट हो जाते हैं विद इन एक फाइल इस्तेमाल करने में। अगर आप एक फाइल ही इस्तेमाल करते हैं तो आपका ये दोनों समस्या सॉल्व हो जाता है। अब क्यों सॉल्व होता है, हमारा डाइजेशन सिस्टम क्यों बेहतर हो जाता है, गैस का प्रॉब्लम क्यों खत्म हो जाता है, उसका रीजन है इसमें प्रचुर मात्रा में फाइबर पाया जाता है। अब फाइबर का काम है हमारे डाइजेशन सिस्टम को बेहतर बनाना। जो भी देखिए आप पढ़ेंगे या कहीं भी यूट्यूब पर वीडियो वगैरह बहुत सारा है, हम लोग के द्वारा भी बोला गया, बहुत सारा बातें हैं, तो आप वहां पर देखेंगे कि हम जो भी भोजन करते हैं, चाहे वो वेज हो या नॉन वेज हो, अगर वेज भोजन करते हैं, चावल दाल रोटी साग सब्जी खाते हैं, उसको हंड्रेड परसेंट डाइजेस्ट होने में थ्री डेज लगती है। और हमें लगता है कि हम आज अभी खाना खाएं तो चार घंटा के बाद फिर खाना खा लेना चाहिए, ठीक है, लेकिन आपको हंड्रेड परसेंट अगर हम हमने जो भोजन किया है उसको डाइजेस्ट होने में थ्री डेज लगते हैं। और उसी में अगर आप नॉनवेज ले रहे हैं तो तीन से चार दिन लगते हैं, ठीक है। तो तीन से चार दिन हमें डाइजेस्ट करने में भोजन को लग रहा है, और हम क्या कर रहे हैं उसको हैवी मात्रा में पर डे थ्री टाइम्स दे देते हैं। देखिए जो लोग छोटे छोटे पार्ट्स में भोजन करते हैं तो उनका तो डाइजेशन सिस्टम थोड़ा सा बेहतर हो जाता है, लेकिन जो एक ही बार में हैवी कर लेते हैं, जैसे मान लीजिए हम सुबह में हमको नाश्ता करना है तो हम जाके एक ही बार में चार छह रोटी ब्रेकफास्ट में ले लिए और भी बहुत सारी चीजें ले लिए, ठीक है, फिर दोपहर में उसी तरह से ले लिए, चावल रोटी दाल साग सब्जी सब ले लिए। उसी तरह से लेट नाइट फिर चार छह रोटी और बाकी दाल साग सब्जी दूध ले लिए। तो ये जो हमने पूरा तीन टाइम जो हैवी भोजन किया है, अगर इसको डाइजेस्ट करना हो हंड्रेड परसेंट तो तीन से चार दिन लगेगा। इसलिए हम लोग को बताया जाता है, सिखाया जाता है कि आप जो है ना थोड़ा थोड़ा करके हर घंटा दो घंटा में कुछ ना कुछ खाते रहे। और आप देखिएगा कि जो इस तरह से करते हैं तो उनका स्वास्थ्य औरों से बेहतर होता है, उनका जो एनर्जी लेवल है औरों से बेहतर होता है, उनका जो बॉडी का स्ट्रक्चर है औरों से बेहतर होता है। जो छोटे छोटे पार्ट्स में कुछ ना कुछ दो घंटा तीन घंटा पे लेते रहते हैं। ठीक है, आप पश्चिमी सभ्यता में देख लीजिए, पश्चिमी लोग जो है, चाहे यूएस के हो, चाहे इंग्लैंड के हो, चाहे ऑस्ट्रेलिया के हो, वो लोग इसी तरीके से खाते हैं। हम लोग की तरह नहीं खाते हैं कि एक ही बार में पूरा थाली में भोजन सजा लिया और कंप्लीट कर दिए। तो रीजन यही है कि थोड़ा थोड़ा खाएंगे, डाइजेस्ट जल्दी होगा और उसके बाद वो हमें सही एनर्जी में कन्वर्ट होके मिलेगा। तो यहाँ पर जो फाइबर का रोल है वो इस तरीके से बढ़ जाता है कि हम लोग जो एक बार में भोजन करने की जो आदत है तो उसको डाइजेस्ट करने के लिए फाइबर की आवश्यकता होती है। और हमारे भोजन में आज अगर हम लोग भोजन में देखें तो फाइबर नाम की चीज नहीं रह गई है। आप जो रोटी इस्तेमाल कर रहे हैं उसमें से चोकर निकाल दे रहे हैं, आप जो चावल इस्तेमाल कर रहे हैं उसमें से मार के रूप में वो हम लोग बाहर कर देते हैं। लेकिन आप चीन में देखेंगे तो पता चलेगा कि वो जो हम लोग का चावल है उसी को वो लोग बाहर कर देता है और जो मार के रूप में लिक्विड है उसको इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो ये सब क्या है, ये फाइबर है जिसको कि हम लोग बाहर कर देते हैं। तो जब फाइबर हमारे बॉडी में नहीं जाएगा तो वो सही से डाइजेशन हमारा नहीं होगा, बॉडी डाइजेस्ट नहीं करेगा। और जब हमारा बॉडी सही से डाइजेस्ट नहीं करेगा तो आपको ये सब परेशानी होगी, गैस का परेशानी होगी, कब्जियत होगा तो गैस होगा। तो ये दोनों चीज जैसे ही बैलेंस हो जाता है हमारा, तो हमारा भोजन अगर सही से पचने लगे तो हमारा बॉडी में वो पोषक तत्व जो भी हमारे भोजन से मिलते हैं वो प्रॉपर यूटिलाइज होगा और हमारा स्वास्थ्य बेहतर होगा। तो मेन अगर हम लोग बात करें एलोवेरा में तो वो फाइबर है। तो उसके बाद इसमें विटामिन सी भी पाया जाता है, इसमें विटामिन ए भी पाया जाता है, बी वन बी टू, ठीक है, कैल्शियम, ठीक है, आयरन, ये सारे चीज इसमें पाए जाते हैं।
कोई व्यक्ति अगर ब्लड प्रेशर से ग्रसित है, शुगर से ग्रसित है, ठीक है, वहां पर अगर आप एलोवेरा जूस को देते हैं, सजेस्ट करते हैं और वो प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल करता है, तो आप इतना बता सकते हैं कि वो दो तीन फाइल के बाद अगर वो बीपी का दवा लेते हैं उसको गैप करना शुरू कर सकते हैं, क्योंकि शुगर और बीपी का रोल कहीं ना कहीं इनडाइजेशन से है। ये दोनों चीजें जो होती है ना, वो जिनका डाइजेशन बेहतर नहीं होता है उसके वजह से ये हमारा परेशानी बढ़ता है, शुगर और बीपी वाला। ठीक है, आप किसी भी बीपी पेशेंट से जिनको मतलब कि हार्ट से रिलेटेड चैलेंजेज है, आप उनसे बात कीजिए और उनसे पूछिए कि आपको गैस बनता है, बिल्कुल बोलेगा कि जी हाँ मुझे गैस का प्रॉब्लम है। मेरा तो मतलब जितने भी मतलब कि मैंने अभी तक बात किया है जिनको बीपी का चैलेंजेज है, उन्होंने इस बात को एक्सेप्ट किया है। तो आप भी जब भी किसी से बात कीजिए तो वो ये परेशानी को जरूर बताएंगे कि हाँ वो गैस का प्रॉब्लम है। ठीक है, तो गैस का प्रॉब्लम है, इनका मतलब डाइजेशन का प्रॉब्लम है, उनको जो भी भोजन कर रहे हैं वो सही से डाइजेस्ट नहीं कर रहा है। तो सबसे पहले तो आप इस बात को अगले से पूछिए और सही ट्रीटमेंट किसी को हमें देना है, हम चाहते हैं किसी को सही गाइड करें, तो सबसे पहले उनका डाइट चेक कीजिए और then आप अपना प्रोडक्ट को सजेस्ट कीजिए, चाहे बेरी को सजेस्ट करना है या एलोवेरा को सजेस्ट करना है या और भी जो उनको समस्या है उससे रिलेटेड प्रोडक्ट को सजेस्ट करना है। ठीक है, तो हमें वहां पर जाकर उनको ये बातें जो है पहले जाननी पड़ेगी और then उसको जब गाइड करते हैं तो आप बेहतर रिजल्ट उनको दे सकते हैं, उनका सॉल्यूशन कंप्लीट कर सकते हैं। तो वहां पर अपना डाइट जैसी हम लोग बात करते हैं तो पता चलता है कि उनका पानी पीने का तरीका क्या है, किस टाइम पानी का सेवन कर रहे हैं। ठीक है, उसके बाद पता चलता है कि उनका खाना खाने का टाइमिंग, ब्रेकफास्ट करने का टाइमिंग क्या है, वो कितना अर्ली मॉर्निंग ब्रेकफास्ट कर रहे हैं, कितना बजे लंच करने हैं और रात का डिनर क्या है। और देखा गया है कि ये दो चीज को अगर बैलेंस कर दिया जाए, सही तरीके से गाइड कर दिया जाए, तो 70 से 80% तो चैलेंजेज सिर्फ हमारा सही समय पे पानी पीना और सही समय पे खाना सही ठीक हो जाता है। और अगर इनको कुछ चैलेंजेज है तो वहां पर ये दो जो जूस है, बेरी और एलोवेरा, काम को कंप्लीट कर देगा, उस चैलेंजेस को कम कर देगा। इन दोनों जूस को देने के बाद और इन दोनों जूस में जितने तरीके के इंग्रेडिएंट्स पाए जाते हैं, जितने तरह के विटामिन मिनरल्स पाए जाते हैं, जितने तरह के, सॉरी, जितने तरीके के नहीं, जितना हैवी एंटीऑक्सीडेंट मिलता है, तो आप किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और हम सभी लोग, सभी लोग तो नहीं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि इस फील्ड में हैं, तो उनको पता है कि एक कंपनी जिसका नाम इंडस विवा हुआ करता है या करता था, उन्होंने पूरे हिंदुस्तान में बेरी जूस पे ऐसा काम किया और रिजल्ट देखिए, जब तक कोई भी प्रोडक्ट रिजल्ट नहीं देगा तो आप एक बार प्रमोट करके दूसरा बार आप वहां से ऑर्डर नहीं ले सकते हैं। तो कहीं ना कहीं उसके प्रोडक्ट्स में, उस बेरी जूस में वो फायदे मिल रहे थे लोगों को, जिससे कि है कि उतना ज्यादा कॉस्ट पे करके भी लोग उसको बाय कर रहे थे या कर रहे हैं। तो हमारे पास जो बेरी जूस और एलोवेरा जूस उपलब्ध है, अगर इन दोनों का कॉम्बिनेशन किसी को साथ में साथ में दे दिया जाए तो मुझे नहीं लगता है कि फिर उनको किसी तरह का परेशानी भविष्य में या वर्तमान में होने वाला है। अगर जो स्वस्थ है और जो अस्वस्थ है तो उनको भी एक से दो फाइल इस्तेमाल करने के बाद ही सॉल्यूशन मिलना शुरू हो जाएगा। अब सॉल्यूशन मिलना शुरू हो जाता है तो लोगों का क्या मानसिकता है, अब चाहे हमारी क्या मानसिकता है कि जब हम किसी को प्रमोट करते हैं ये जूसेज, तो हमारी मानसिकता होती है कि उनका बीमारी को ठीक करना। नहीं, हमारी मानसिकता ये होनी चाहिए कि जूस क्यों इस्तेमाल करना चाहिए पहले ये बताना है, और उसको बताने के बाद उनके ये भोजन में शामिल करा देना है कि आपको रेगुलर बेसिस पे जैसे बाकी आप भोजन करते हैं उसी तरीके से तरीके से आपको रेगुलर बेसिस पे आपको ये बेरी जूस और एलोवेरा जूस लेने हैं। ठीक है। तो जब उनको जूस को डाइट में शामिल कर देंगे तो जाके उनको वो फायदा मिलेंगे जो कि उनको भविष्य में किसी तरह के चैलेंजेस में से पड़ने से रोकेंगे। कभी उनको भविष्य में चैलेंज आएगा ही नहीं। ठीक है, नेचुरली जो चैलेंजेस आता है वो आएगा ही नहीं। मेरा मानना है, मैं जो पिछले छह महीने सात महीने से इन जूसेस का जो फायदा ले रहा हूँ, जो हमारे लोग ले रहे हैं, आप लोग भी लेंगे अगर मेरी कही गई बातों को आप लोग अपने ऊपर इम्प्लीमेंट करेंगे तो कोई भी व्यक्ति अगर हमारे चार, हमारे पास चार जूस आते हैं, चार जूसेस है अभी हमारे पास, बेरी है, नोनी है, एलोवेरा है और सी बकथॉर्न है, ठीक है। तो इन चार जूसेस में एक जूस को बेस बना लीजिए जो कि आपको हर समय लेना है, ठीक है। अब वो हमारा एक जूस है जिसका नाम है Aloevera juice. Aloevera juice को बेस बना लीजिए, मतलब उसको दीजिए ही दीजिए। वो इसलिए बोल रहे हैं कि हमारे भोजन से फाइबर गायब है। अब फाइबर का जो बेस्ट सोर्स है वो हमारा Aloevera Juice है। पेट से संबंधित जितने भी तरह के विकार को हम लोग जानते हैं उस सारे विकार को दूर करता है Aloevera Juice, ठीक है। स्किन को बेहतर बनाता है Aloevera Juice, ठीक है। आज हम आप आसपास में देख रहे होंगे कि कॉस्मेटिक आइटम हो, सोप हो, ठीक है, कुछ ऐसे विटामिन मिनरल्स के जो टैबलेट आ रहे हैं, कैप्सूल आ रहे हैं, उसमें एलोवेरा का रोल बढ़ गया है। आज हर लोग एलोवेरा को भुना रहे हैं अपने प्रोडक्ट्स में डालकर, उसको प्रमोट करके। तो आप इतना समझ सकते हैं कि अगर हर कंपनियां इसके पीछे पड़ी हुई है, इसका मतलब यह है कि इसमें जो बत, बताया जाता है, चाहे जो इसमें पाया जाता है, वाकई में वो सारी चीजें लोगों को बेनिफिट पहुंचा रहे हैं। तो इसीलिए जाकर हमें स्किन को बेहतर करना है, हमारे डाइजेशन सिस्टम को बेहतर करना है, हमारे एनर्जी लेवल को बेहतर करना है, हमें सारे विटामिन मिनरल्स में से बहुत सारे विटामिन मिनरल्स को फुलफिल करना है, ठीक है। तो वहां पर एलोवेरा महत्वपूर्ण हो जाता है। तो एलोवेरा को बेस बना लीजिए, मतलब जिनको भी गाइड कर रहे हैं उनको एलोवेरा दे दीजिए, ठीक है। जैसे कि अभी आ, हमारे पास जितने भी पाइल्स को लेकर पेशेंट आते हैं या लोग आते हैं जिनको पाइल्स से संबंधित दिक्कतें होती है, तो हमारे पास क्या प्रोडक्ट उपलब्ध है? Anti piles. तो अगर आपसे कोई भी बोले कि हमें बवासीर का शिकायत, तो आप क्या कीजिएगा? एंटी पाइल्स को दीजिएगा। लेकिन अगर आप वहां पर एलोवेरा के साथ एंटी पाइल्स देते हैं तो जो रिजल्ट, जो उनका जो बवासीर का जो दिक्कत है, पांच छह फाइल या तीन महीने इस्तेमाल करने के बाद, एंटी पाइल्स इस्तेमाल करने के बाद सॉल्यूशन मिलेगा। आप यहाँ पर फर्स्ट पैकिंग में ही, मतलब फर्स्ट स्टार्ट में ही जो आप एलोवेरा और एंटी पाइल्स दे रहे हैं, तो फर्स्ट डब्बा जैसे ही कंप्लीट होगा उनका सॉल्यूशन मिलना शुरू हो जाएगा। मतलब दो से तीन दिन के इस्तेमाल में ही उनको ये समझ में आता है कि ये काम कर रहा है। तो हमें करने क्या है, मतलब कि रिजल्ट देने हैं। और रिजल्ट अगर देते हैं लोगों को, वो रिजल्ट अपने ऊपर समझ में आता है, then उनका विश्वास बढ़ जाता है, फिर कंटिन्यू करते हैं। फिर उसके बाद आप उनको बोल दीजिए कि आप इसको छह महीना इस्तेमाल करना है, ठीक है। एंटी पाइल्स आपको तीन फाइल इस्तेमाल करने के बाद भी आपको छह महीने तक एलोवेरा जूस इस्तेमाल करने हैं। और जब उनको सॉल्यूशन मिल जाता है और आप छह महीना की बात करते हो, छह महीना इस्तेमाल करते हैं, और then उसके बाद फिर बता दीजिए कि इसको हेल्थ मेंटेनेंस में आप शामिल कर लीजिए, आपको रेगुलर बेसिस पे इसको इस्तेमाल करना है, क्यों इस्तेमाल करना है वो बता दीजिए। और then वो क्या है कि आपके लिए वो लाइफ टाइम आपका यूजर बन जाएंगे या आपके साथ बिजनेस पार्टनर बन जाएंगे। तो एलोवेरा को बेस बना लीजिए। और then बाकी जो हमारे जूसेस हैं, जिसमें हम लोग सी बकथॉर्न और नोनी जूस और बेरी जूस की बात कर रहे हैं, इनको सर्कल में उनके साथ ऐड कर दीजिए। जैसे कि अभी मैं आपको गाइड करूँ तो एलोवेरा जूस मस्ट है, ले लीजिए, और साथ में बेरी जूस ले लिया आपने। जैसे ही बेरी एलोवेरा दोनों खत्म हुआ, क्योंकि दोनों का जो वजन है वो लीटर एक लीटर है, और अगर आप सुबह शाम लीजिएगा तो पंद्रह सोलह दिन चलेगा, एक टाइम लीजिएगा तो आपको थर्टी डेज चलेगा, ठीक है। तो दोनों ले रहे हैं तो ज्यादातर लोग बजट को देखते हुए एक टाइम ही लेते हैं, और स्वस्थ शरीर है तो एक टाइम भी बेहतर है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आप एक टाइम भी अगर आप सुबह में आपने एलोवेरा ले लिया, शाम को आपने बेरी ले लिया, या दोनों सुबह में ही ले लिया, तो आपको जो पूरा डे का जो रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल हो गया। हाँ, जिनको चैलेंजेज है उनको सुबह शाम कर दीजिए। अब दोनों खत्म हो गया, थर्टी डेज में दोनों खत्म हो गया। अब नेक्स्ट फिर हम अगले महीने बाय करेंगे तो क्या बाय करेंगे, फिर मेरा एलोवेरा होगा, बेस में एलोवेरा होगा। अब नेक्स्ट हमारा नोनी होगा या सी बकथॉर्न हो जाएगा, दोनों में से कोई एक ले लिए, साथ में उसके ऐड कर लिए। फिर नेक्स्ट मंथ में फिर खत्म होगा तो क्या करेंगे, फिर जाके एलोवेरा तो होगा ही होगा, और उसके बाद हमें सी बकथॉर्न लेना है। तो इस तरह से सर्कल अगर चलाते हैं तो आपको जो बेनिफिट मिलेगा वो आप सोच नहीं सकते हैं, ठीक है। वो जब आप इस्तेमाल करना शुरू करेंगे तो जो मिलेगा तो फिर इसी तरह के मीटिंग्स में आपके आप बता रहे होंगे, ठीक है। मैंने तो इसका जबरदस्त रिजल्ट लिया है, और ये मेरे पास बोतल भी है, ठीक है, और एलोवेरा का भी अब बोतल होगा मेरे पास, ठीक है। तो ये दोनों मेरे बेस में है, एलोवेरा मेरा बेस है और बाकी मैं तीनों प्रोडक्ट्स को साथ में चलाते रहता हूँ। तो इस तरीके से आप ये दोनों प्रोडक्ट को प्रमोट कीजिए, लोगों को बताइए इसके फायदे, ठीक है। तो यहाँ से जाकर आपका ये बिजनेस में बहुत ही शानदार काम करेगा।
दोनों प्रोडक्ट का जो कीमत है, डीपी रेट में अगर बात करें तो बारह सौ चालीस रुपया है। बिजनेस वॉल्यूम की बात करें तो फोर्टी परसेंट बिजनेस वॉल्यूम है, तो लगभग आपको पाँच सौ बिजनेस वॉल्यूम मिल जाता है। बारह चौक अड़तालीस, चार सौ अस्सी, और हाँ लगभग आपको पाँच सौ बिजनेस वॉल्यूम हो जाएगा। तो इससे आप आसानी से कंसिस्टेंसी, सुपर कंसिस्टेंसी लोगों को करा सकते हैं। तो हमारा मकसद क्या है कि लोगों को ज्यादा से ज्यादा लोगों को कंसिस्टेंसी, सुपर कंसिस्टेंसी में लाना। तो इसका मैंने बहुत अच्छा तरीके से पिछले बार में भी बात किया था, तो बताया था कि देखिए <clears throat> अगर हम इन दोनों प्रोडक्ट को बेस बनाते हैं, साथ में हमारा वो जो पांच प्रोडक्ट है, women power, pro health, Panchtulsi, fennel seed, cup fighter, ये सात प्रोडक्ट को आप बेस बना लेते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि एक फैमिली को इससे ज्यादा कुछ चाहिए, ठीक है। और ये सातों प्रोडक्ट आपको सातों, सात नहीं कहिए, दो और कहिए, नोनी और, और उसको सी बकथॉर्न को ले लीजिए, तो ये नौ प्रोडक्ट जो है ना, कोई भी फैमिली में अगर चला गया या कोई भी व्यक्ति इसका इस्तेमाल कर रहा है तो वो फैमिली में और उस व्यक्ति के ऊपर जितने भी दुष्प्रभाव हैं, अभी इन्वायरमेंट का हो या आपके भोजन में कमी का हो, ठीक है, या रेडिएशन का हो, उन सभी दुष्प्रभाव को ये निष्क्रिय कर देगा। जितने भी आप बैड टॉक्सिन्स ले रहे हैं उन सारे को टॉक्सिन्स को डिटॉक्सिफाई कर देगा, ठीक है। तो ये इन्वेस्टमेंट बहुत ही नॉर्मल है। आज जो हेल्थ कॉन्शियस लोग हैं वो लोगों से बात जब करते हैं, उनको जब देखते हैं, हम तो हमारे पटना में घनश्याम सर हैं, ठीक है, तो हम उनको देखते हैं तो लगता है कि नहीं, अगर कोई व्यक्ति ब्रजेश सर का ट्रेनिंग का या मेरे थोड़ा वो जो मैं बात करता हूँ आप लोगों से, मेरा तो ज्यादातर यही रहता है कि हम प्रोडक्ट को इस्तेमाल करते हैं और उसके बाद वो जो बेनिफिट हमें समझ में आता है उसी को हम लोगों के बीच में लेकर जाते हैं। तो हम घनश्याम सर को देखते हैं कि हेल्थ के प्रति कितने कॉन्शियस है, अपने पूरे फैमिली का साल में पूरा बॉडी का चेकअप करा लेना कि हमें क्या-क्या परेशानी होने वाली है या हो गई है, उसके अकॉर्डिंग सप्लीमेंट हो या भोजन हो उसका इस्तेमाल करना। तो दो तीन दिन पहले की बात है, वो अपना पूरा अपने अपना खुद का रिपोर्ट डॉक्टर लाल पथ से लेके आए, अपनी मिसेज का लेके आए, दोनों लोगों का, दोनों देखिए अच्छे सप्लीमेंट यूजर, अपने अच्छे यूजर हैं। तो उसमें देखा कि बहुत सारा चीज एकदम बैलेंस है, एक आध दो चीजें हैं जो कि ऊपर नीचे हैं। तो हमने पूछा कि सर इसमें आपको दोनों लोगों को जांच कराने में कितना खर्च आया, या पूरे उनके दो बच्चे।
भी है, तो आप क्या मतलब कि पूरे सब लोग इसी तरह जी सर हर साल करा लेते हैं। तो एक जांच कराने में उनको दो हजार, दो हजार से ढाई हजार रुपया लगे। अगर चारों फैमिली कराते हैं तो महीने का, सॉरी साल का दस हजार रुपया। तो वो सिर्फ जांच कराने में दस हजार रुपया खर्च कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जानते हैं क्या है, ये साइन है कि वो जीवन को एक खुशहाल जीवन जीना चाहते हैं। अभी आप लोगों ने सुना होगा राकेश झुंझुनवाला जी का नाम सुना है आप लोगों ने? शेयर मार्केट के, या मतलब कि शेयर मार्केट के बिग बुल उनको कहा जाता है हिंदुस्तान में, ठीक है। उन्होंने बहुत ही कम पैसे से बहुत बड़ा पैसा बनाया था और उनका पूरा विश्व जानता है। जब उनकी डेथ हुई, हाल फिलहाल में डेथ हुई है, मुश्किल से हमें लगता है कि दस पंद्रह दिन हो रहा है। जानते हैं जो कि हजारों करोड़ हजारों करोड़ रुपया बनाए, उन्होंने लास्ट में क्या कहा ना कि मैंने इन्वेस्टमेंट तो सही जगह पे किया, पैसा बहुत बनाया, लेकिन जो हमसे चूक हो गई वो चूक था कि मैंने अपने हेल्थ के ऊपर इन्वेस्टमेंट नहीं किया। वो सबसे बड़ी चूक हो गई, क्योंकि उन्होंने हजारों करोड़ तक कमाया, लेकिन साठ बासठ साल की उम्र में ही उनको ये दुनिया छोड़कर जाना पड़ गया। तो पैसा तो बेकार हो गया ना। वो हजारों करोड़ उनके पास चालीस पचास हजार करोड़ की बताई जाती है, संपत्ति बताई जाती है, उनके पास चालीस पचास हजार करोड़ की संपत्ति है, वो तो ऐसी धरा का धरा रह गया ना। तो यहाँ पर हमें भी इसी तरीके का माइंडसेट बनाना है, और मेरा माइंडसेट, हमारा माइंडसेट यही होना चाहिए कि हमें हेल्थ के प्रति कॉन्शियस होना चाहिए। देखिए सर ने उस चीज को सामने सामने ला के रख दिया, मेरी सबसे खराब इन्वेस्टमेंट, ठीक है, राकेश झुंझुनवाला ने कहा था कि मेरी सबसे खराब इन्वेस्टमेंट मेरा स्वास्थ्य रहा। मैं सभी को सभी को प्रोत्साहित करूंगा कि स्वास्थ्य पर सबसे अधिक इन्वेस्ट करें। ये कितनी बड़ी बात, ठीक है, उन्होंने कही। हजारों करोड़ रुपया कमाए, लेकिन वो सबका सब धरा रह गया। तो अगर फिर मैं बात वापस आता हूं कि कोई भी व्यक्ति aloe vera juice, berry juice, sea buckthorn, noni juice, इन चारों प्रोडक्ट का सेवन एज ए सप्लीमेंट करते हैं, एज ए भोजन करते हैं, दवा के रूप में नहीं, ये दवा के रूप में है भी नहीं। ये हमें जो भोजन में कमी जा रही है उसको फुलफिल करने के लिए है। जो हमारा डाइट में बताया जाता है पांच प्रकार का फल, पांच प्रकार का सब्जी खाने चाहिए, उसका सब्स्टिट्यूट है। तो हमें कभी नहीं दवा के रूप में प्रमोट कीजिए। दवा के रूप में आप प्रमोट कीजिएगा तो लोग एक दो फाइल लेंगे और फिर भूल जाएंगे। तो हमें इसको प्रमोट करना है, इसको दिमाग में अपने बैठाना है सबसे पहले कि हम हमें एक इसलिए लेने हैं कि हमें जो भी विटामिन मिनरल्स चाहिए, जो भी पोषक तत्व चाहिए, इससे मिलेंगे और हमारा हेल्थ बेहतर होगा। तो आप यकीन मानिए, आपको राइस ऑयल बेचने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको बेटर सोप प्रमोट करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आपको चाय पत्ती प्रमोट करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, क्योंकि आप इन पांचों प्रोडक्ट, सॉरी नौ दस जो प्रोडक्ट है, पांच जो मैं बात करता हूं सो, ये चार जो जूसेस है, इन नौ प्रोडक्ट पे अगर हम आप काम करते हैं और एक फैमिली, हर फैमिली में चार से छह बंदे होते हैं, और चार से छह लोग कौन है? आप हस्बैंड वाइफ हो गए, आपके बच्चे हो गए, आपके माता पिता हो गए, इतना तो हर फैमिली में होता है ना। तो अगर सजेस्ट करने जाएंगे तो बच्चे हैं तो सर्दी जुकाम होगा, कफ फाइटर चाहिए, ठीक है, प्रो हेल्थ चाहिए, ठीक है। अगर आपके फैमिली में माता पिता हैं जो कि एक एज पे पहुंच गए हैं, आपकी मिसेज है, आप खुद हैं, तो आपको प्रो हेल्थ चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपकी मिसेज है तो उनको वोमेन पावर चाहिए। आपका इम्यून सिस्टम, आपका गैस प्रॉब्लम को तुरंत सॉल्यूशन देना है तो आपको पंच तुलसी और फिनल सीड चाहिए। जब भी आप पानी पी रहे हैं चार से छह बूंद दोनों मिलाकर डाल दीजिए और उसके बाद सेवन कीजिए, ठीक है। उसके बाद जो हमें विटामिन मिनरल एंटीऑक्सीडेंट चाहिए, ठीक है, उसके लिए हमारे पास ये चारों जूसेस है। तो ये नौ प्रोडक्ट हर व्यक्ति को दिया जा सकता है, हर महीने दिया जा सकता है। कॉस्ट जोड़ लीजिए, एक हजार रुपया में आपको डीपी पड़ेगा वो पांच प्रोडक्ट जिसकी मैं बार बार बात करता हूं। और ये चार बोतल अगर इस्तेमाल होता है आपके घर में, berry juice, aloe vera juice, noni juice, sea buckthorn, तो इसकी लगभग पच्चीस सौ या दो हजार के आसपास आएगी डीपी रेट। तो टोटल हो गए थ्री थाउजेंड। अब इसको आप किसी फैमिली को प्रमोट करते हैं, आप कस्टमर फाइंड आउट करते हैं, तो ये तीन हजार का प्रोडक्ट आपको कन्वर्ट हो जाएगा एमआरपी में चार साढ़े चार हजार में, पंद्रह सौ एक्स्ट्रा इसका एमआरपी हो जाएगा। तो मैंने जाकर ब्रजेश सर को पूरा ये दसों प्रोडक्ट रखकर सामने उनसे बातचीत की, ठीक है। इसी तरीके से आप किसी भी व्यक्ति को अपने फैमिली में, अपने रिलेटिव में, अपने फ्रेंड सर्किल में आप जाकर आपके बैग में ये दस प्रोडक्ट्स है और उनके पास जाकर बैठ के बात करते हैं उनको हेल्थ मेंटेनेंस के लिए।
अब दिन वो ऑर्डर आता है तो ऑर्डर कितना के मिल रहा आपको, आप क्या लेंगे, एमआरपी लेंगे, क्योंकि आप उनको एज ए कस्टमर ट्रीट कर रहे हैं। तो पैंतालीस सौ रुपया आपको मिला, आपका लागत कितना है तीन हजार, पंद्रह सौ का बेनिफिट हुआ। मेरा मानना है कि हमारे अपने लोग हैं और आप चाहते हैं कि वहां पर आप अपना एफएमसीजी प्रोडक्ट को भी इंटर कराना, ठीक है। तो सबसे अच्छा तरीका है कि जो आप डिस्काउंट उनको देना चाहते हैं वो डिस्काउंट ना देकर 500 का प्रोडक्ट गिफ्ट कर दीजिए, क्योंकि आप उनसे 1500 लेके आ रहे हैं, वो आपके पड़ोसी हैं, आपके जानने वाले लोग हैं, तो उनको भी अगला से उम्मीद रहता है कि हमें डिस्काउंट देगा, अब देना भी चाहिए, ठीक है, क्योंकि कल होके पता चलेगा किसी तीसरे व्यक्ति से तो सवाल खड़ा हो जाएगा कि भाई आपने हमसे अपने व्यक्ति होके आप पैंतालीस सौ में ले रहे थे, इतना मतलब हमसे मार्जिन ले रहे थे। तो आप वहां पर डिस्काउंट के रूप में क्या कीजिए, प्रोडक्ट गिफ्ट कर दीजिए। जैसे कि अब पांच सौ का प्रोडक्ट हमें देना है, आप उनको शैम्पू इस्तेमाल करना चाहते हैं तो शैम्पू गिफ्ट कर दीजिए दो सौ सत्तर रुपए का, ढाई सौ का। हैंड वॉश गिफ्ट कर दीजिए, तो दो प्रोडक्ट आपने उनको इंटर करा दिया, ठीक है, दो प्रोडक्ट आप उनके घर में एफएमसीजी का भी इंटर करा दिया और आपके ये जूस जा रहे हैं, ये प्रोडक्ट्स जा रहे हैं। अब जैसे ही ये प्रोडक्ट्स जिस घर में चला गया वो इस्तेमाल किए प्रॉपर तरीके से, आप उनको time to time consult consult में रहिए, उनसे बातचीत करते रहिए, पूछते रहिए एक ऐसा क्या मतलब रिस्पॉन्स दे रहा है, ठीक है। तो नेक्स्ट ऑर्डर जब फिर आएगा, फिर आपको पैंतालीस सौ आएंगे, फिर आप दो नए प्रोडक्ट्स को इंटर कराइए। ऐसे करके आप एफएमसीजी के तीन चार पांच ऑर्डर में कम से कम दस से बारह प्रोडक्ट आप इंटर करा देंगे उनके घर में। पता चलेगा कि नेक्स्ट टू नेक्स्ट जब ऑर्डर आना शुरू होगा तो आपका ये पैंतालीस सौ को तो ऑर्डर आ ही रहा था, साथ में वो दस प्रोडक्ट का भी ऑर्डर आना शुरू हो गया और उसका वैल्यू भी कहीं ना कहीं दो तीन हजार रुपया हो गया। अब एक फैमिली से जो आप हजार रुपया बना रहे थे वो अब दो हजार रुपया रिटेल प्रॉफिट बनाना शुरू कर देंगे, पंद्रह सौ रुपया रिटेल प्रॉफिट बनाना शुरू कर देंगे। ऑफर देने के बाद भी एक फैमिली से कोई भी व्यक्ति मिनिमम जो ऑर्डर है पांच हजार से ज्यादा के ले सकता है, ठीक है। और वहां पर आपका जो प्रॉफिट होगा पंद्रह सौ से दो हजार होता है। तो ये तरीका अगर हम लोग अपने बिजनेस में अप्लाई करते हैं तो अब यकीन मानिए आपको किसी तरह का कंसिस्टेंसी, सुपर कंसिस्टेंसी करने में असुविधा नहीं होगा। आप सेल्फ ट्वेंटी फाइव थाउजेंड भी, भी सेल्फ कर सकते हैं और ये मैं बराबर करता हूं।
ब्रजेश सर से लगता है कल ही बातचीत हो रही थी, रंजीत सर भी लाइन पे थे। तो आज मेरे पास वुमेन पावर लगभग 300 पीस है और उसमें से लगभग 250 पीस है जो है ना बिना बिजनेस वॉल्यूम का है। तो बोलेंगे सर इतना बिजनेस वॉल्यूम, बिना बिजनेस वॉल्यूम का इतना प्रोडक्ट कैसे आपके पास हो गया, तो आपने बीवी मार दिया क्या? हम कहे सर नहीं, बीवी नहीं मैंने मारा। एक्चुअली क्या है ना कि हम खुद जो है सुपर कंसिस्टेंसी सात आईडी पे चलाते हैं और ये मेरा जब से मैंने Ok Lifecare स्टार्ट किया है उस समय से चला रहा है। ठीक है, अब आप पूछेंगे सर उस समय तो सुपर कंसिस्टेंसी था नहीं, तो उस समय नहीं था तो उस समय कंपनी ऑफर देती थी कि पांच हजार खरीदिएगा तो ये ऑफर है, दस हजार खरीदिएगा तो ये ऑफर है, तीन हजार खरीदिएगा तो ये ऑफर है। इस तरह से पिछले ढाई सालों में हर महीने मेरा चालीस से पचास हजार का रिटेलिंग है, उस तरह से कस्टमर बने हुए हैं। तो पिछले ढाई सालों में आप सोचिए कि मेरे पास कितने प्रोडक्ट्स हो गए होंगे। मेरे फ्रेंचाइजीज में अगर नौ दस लाख का प्रोडक्ट है ना, तो उसमें से चार पांच लाख का सिर्फ ऑफर वाला प्रोडक्ट्स है मेरे पास, वो रोटेट हो रहा है। ठीक है, तो इस तरीके से करके कोई भी व्यक्ति साल में खाली ऑफर से लाख दो लाख रुपए का प्रोडक्ट, लाख दो लाख रुपए का प्रोडक्ट एक्स्ट्रा, तो वो कल के हम सेल करेंगे ना, अभी तो हम मान ली कि अब उसी में से प्रॉफिट भी निकलता जाता है, ठीक है, और स्टॉक भी बढ़ गया। तो हर व्यक्ति साल में कम से कम एक डेढ़ लाख रुपया सिर्फ रिटेल प्रॉफिट और ऑफर जो कंसिस्टेंसी और सुपर कंसिस्टेंसी में जो ऑफर मिलता है उससे आप बना सकते हैं, और पच्चीस हजार बीवी सेल्फ कर सकते हैं। और मुझे पता है कि अगर आप पच्चीस हजार सेल्फ खुद करते हैं तो जो पचास पचास तीस, सॉरी पचास पचास बीस दस का जो हमारा प्लान में जो सारा इनकम लेने का टारगेट है, अब सोचिए कितने लोग मिलकर कर सकते हैं। अगर आप पच्चीस हजार बीवी सेल्फ कर ले रहे हैं, क्योंकि मैंने बात किया ही नौ दस प्रोडक्ट की, नौ दस प्रोडक्ट अगर आप ज्यादा नहीं पंद्रह फैमिली को देते हैं, पंद्रह फैमिली को कस्टमर बना लेते हैं, तो आपका टर्न ओवर पचास से साठ हजार का होगा। साठ हजार का आप निकाल लीजिए, फोर्टी परसेंट कितना आता है, चौबीस हजार भी होता है। जिन्होंने प्रोडक्ट जो गिफ्ट दे रहे हैं उससे ऑर्डर आ रहा है, उसकी बातें नहीं मैंने किया, ठीक है। तो पच्चीस हजार बीवी आप खुद सेल्फ करते हैं और जो चीज आप खुद करते हैं वही चीज आप सिखा देते हैं। टीम ए में दो लोगों का, टीम बी में दो लोगों का, दो लोगों को, तो कितना बीवी देगा बंदा? पचास हजार बीवी टीम ए से आ जाएगा, पचास हजार बीवी टीम बी से आ जाएगा। आप जो पर्सनल बीवी कर रहे हैं उसको डाल दीजिए सी या डी में, बीस हजार दस हजार हो गया, कंप्लीट हो गया। आप कैलकुलेट कर लीजिए आपको कितना व्हाट्सएप पे आया होगा पिछले पे आउट किन्हीं व्यक्ति का, जिनका कि पे आउट था पचास हजार प्लस बावन तिरपन हजार था।
तो सर देखिए होता क्या है ना कि हम लोग जो है ना बहुत भाग रहे हैं, भागने से नहीं होगा। Ok Lifecare में अस्थिर रहिए, जो बेसिक है ना उसको कीजिए। अब बेसिक यही है कि पंद्रह से बीस कस्टमर खुद का बनाइए, और जो आपके साथ ज्वाइन कर रहा है बंदा, सीरियस पर्सन को पकड़िए और उसका भी वही काम करवाइए। पंद्रह बीस कस्टमर, पंद्रह बीस कस्टमर बनाने में कितना समय जाएगा सर? कितना सारा बुक्स पढ़ गए हैं हम लोग, कितना जाके समय देते हैं, जॉब करते हैं तो सुबह से लेके लगे रहते हैं शाम तक, कितना प्रेशर रहता है। से बात करते हैं तो हमको पूरा महीना में तो आसानी से पंद्रह कस्टमर बन जाएंगे ना। तो जब हम अपना पूरा हम अपना कस्टमर पंद्रह महीना दिन में बना सकते हैं, तो मेरे साथ जो दो व्यक्ति ज्वाइन किया है, चार व्यक्ति जो ज्वाइन किया है, उसको सपोर्ट करके कितना दिन लगेगा? दो महीना लगेगा। थर्टी डेज का ये प्रोग्राम है, थर्टी डेज में कोई भी व्यक्ति Ok Lifecare से पचास हजार रुपये महीना अकाउंट में लेके आ सकता है। रिटेल प्रॉफिट और बाकी जो ऑफर मिलने वाले वो अलग हो गए। तो बिजनेस को इस तरीके से लीजिए और इस तरीके से कीजिए और ग्रो कीजिए। तो चलिए टाइम बहुत ज्यादा हो गया है, दस बारह मिनट मैंने ज्यादा ले लिया, तो thank you. और आज का सेशन हम मेरे तरफ से यहीं पर समाप्त होता है। बाकी ब्रजेश सर।